हम बवासीर के PPH पद्धति या स्टेपल पद्धति से ऑपरेशन के रिजल्ट की चर्चा कर रहे हैं। ये बहुत पॉपुलर है, बहुत लोगों को पसंद है, ऐसी ये पद्धति है। और ये पद्धति बवासीर का कंट्रोल कर सकती है, उसको क्योर नहीं कर सकती। उसके हायर रेट ऑफ रिकरेंस हो गए और मिनिमल पेन और फास्ट रिकवरी होगी, ऐसा सबका सोचना था। और उसके जो कॉम्प्लिकेशन अभी तक पब्लिश हुए हैं जर्नल्स में, साइंटिफिक जर्नल्स में पब्लिश हुए हैं, उसकी हम बातें कर रहे हैं। तीन ग्रुप में उसकी बातें करेंगे, कॉम्प्लिकेशंस, उसके बाद अनयूजुअल कॉम्प्लिकेशंस। हर एक ऑपरेशन के कॉम्प्लिकेशन तो होते ही है, पर कुछ ऑपरेशन होते हैं जिसको अनयूजुअल कॉम्प्लिकेशंस होता है, उसको अलग तरीके से समझना बहुत जरूरी है। और ये अनयूजुअल कॉम्प्लिकेशंस की वजह से न्यू ट्रेंड्स आ रहा है, वो ट्रेंड्स को भी समझना जरूरी है। अगले वाले वीडियो में हम बेस्ट ऑफ बेस्ट रिजल्ट की बातें की। अभी वर्स्ट रिजल्ट का वीडियो हमने पब्लिश नहीं किया। आज जो डिस्कस कर रहे हैं ये मोस्ट लाइकली ज्यादातर पेशेंटों में ये रिजल्ट आते हैं, या दूसरे शब्दों में एवरेज रिजल्ट, ये सिनारियो है एवरेज रिजल्ट का जिसकी हम बातें कर रहे हैं। सोचना, आशा रखना और रियलिटी दोनों में फर्क होता है। आप देखो कि एवरेज 3 में से एक पेशेंट को कुछ न कुछ कॉम्प्लिकेशन होता है, 36.4%। री इंटरवेंशन मतलब फिर से कुछ करना पड़े, ऐसा रेट एक महीने में 6.4% है, कॉम्प्लिकेशन रेट 9% है और रिकरेंस रेट 11% है। और 10.7%, 12% लोगों को रीएडमिट करना पड़ता है। और bleeding rate, post operative bleeding rate दूसरी सर्जरी से ज्यादा है। हमने जो पहले डिस्कस किया लेस पेन फास्ट रिकवरी, वो रिपीट नहीं करते हैं। Several unique complications and new post op symptoms की भी अभी बात हम नहीं करने वाले। अब जो बात कर रहे हैं कि भी ज्यादातर लोगों को मल्टीपल प्रोसीजर्स करनी पड़ती है, मतलब एक ऑपरेशन के बाद दूसरा कुछ न कुछ करना पड़ता है। इसका हायर रिकरेंस रेट है। ये ऑपरेशन इरिड्यूसिबल मसा जो अंदर नहीं जाते हैं, बाहर ही रहते हैं, ऐसे मसे में ये उपयुक्त नहीं है। और जो बाहर के मसे बड़े होते हैं उसमें भी उसके अच्छे रिजल्ट नहीं आते।
काफी रिसर्च ऐसे पब्लिश हुए कि चौथे ग्रेड के मसे में और ज्यादा वास्कुलर हो या बड़े मसे हो, इसमें भी रिजल्ट की गारंटी नहीं होती है। और कॉम्प्लिकेशन रेट तो जो क्योरेबल सर्जरी है एक्सीजनल hemorrhoids उसके ऑलमोस्ट बराबर है। मतलब कि कॉम्प्लिकेशन रेट तो ज्यादा ही है और यूनिक कॉम्प्लिकेशंस भी होते हैं, न्यू पोस्ट ऑफ सिम्टम्स भी आते हैं, तो भी एंड रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है जितना हमने आशा की थी। ये एक और रिजल्ट स्टडी देखो, हम सोचते थे कि ऑपरेशन के बाद तुरंत काम लग जाएंगे, पर ये रिटर्न टू नॉर्मल एक्टिविटी काम का वक्त कितना लगेगा, तो minimum average is 7 days and maximum average is 6 weeks. 6 is a very long period. Yes, इतना तो बड़े ऑपरेशन में भी शायद नहीं जरूर पड़ता है। मतलब हम जो सोचते थे कि भी PPH surgery के बाद हम जल्दी नॉर्मल एक्टिविटी में आ जाए, तो वो हमारी सोच थी, ये रियलिटी नहीं है जो हमको मजबूर करती है फिर से सोचने के लिए। ये दूसरा स्टडी देखो कि ओपन सर्जरी जो क्योरेटिव है उसके कॉम्प्लिकेशन रेट हाईएस्ट है, और स्टेपल है जो डिजीज को कंट्रोल करता है उसकी भी कॉम्प्लिकेशन रेट हम सोचते थे इतना कम नहीं है। मतलब क्योर भी नहीं होता है और कॉम्प्लिकेशन भी ज्यादा है। मेडिकल साइंस में कोई भी चीजें कैसे करनी वो क्लिनिकल गाइडलाइंस में डिक्लेयर किया जाता है। Clinical guidelines are highest level की होती है। ये डेनिश मेडिकल जर्नल्स की क्लिनिकल गाइडलाइंस है और इसमें लेवल ऑफ एविडेंस देखा जाता है। तो level 1 evidence is a highest evidence, this is level 1 evidence and this is also level evidence. मतलब कि this is a very strong evidence which suggest that कि ये जो बवासीर का ऑपरेशन स्टेपल से होता है उसमें हायर रिलैप्स रेट है, मतलब कि फिर से रोग होने का चांस ज्यादा है, और हायर एडिशनल ऑपरेशन करना और भी ज्यादा, एक ऑपरेशन के बाद दूसरा ऑपरेशन करने का रेट काफी ऊंचा है। तो जो पहले सोच थी वो एविडेंस में दिखती नहीं है। हमारी थियरी थी कि जहां हम ऑपरेट कर रहे हैं वो इनसेंसिटिव भाग है तो पेन कम होना चाहिए, ऑपरेशन कम होगा, ऐसा हम सोच रहे थे, पर रियलिटी में ऐसा नहीं हुआ है।
कॉकरान लाइब्रेरी ये बहुत प्रतिष्ठित संस्था है और इसके अंदर जो रिव्यू पब्लिश होते हैं उसका लेवल बहुत ऊंचा होता है। तो ये सिस्टमेटिक रिव्यू है। सिस्टमेटिक रिव्यू मतलब कोई एक डॉक्टर का पब्लिश रिजल्ट की बात नहीं, कोई ग्रुप ऑफ डॉक्टर के पब्लिक रिजल्ट की बात नहीं, कोई इंस्टीट्यूट का पब्लिक रिजल्ट की बात नहीं। वर्ल्ड के अंदर आज तक जितना भी मेडिकल साइंस के लिटरेचर के अंदर जो जो एविडेंस पब्लिश हुए हैं, इस सभी एविडेंस को सिस्टमेटिक तरीके से उसको कंपेयर करते हैं और इसके बाद ये रिजल्ट पब्लिश होते हैं। ऐसे रिजल्ट के अंदर देखो, स्टेपल्ड मतलब के जो हम बात कर रहे हैं PPH वही पद्धति, और कन्वीनियंस सर्जरी मतलब जो रेगुलर सर्जरी होती है वो सर्जरी की बात कर रहे हैं। आप ये एविडेंस का रिजल्ट देखो, ये ऑथर्स का कंक्लूजन है, वो क्या बोलते हैं कि भाई जो रूटीन सर्जरी है, एक्सीजनल सर्जरी, कन्वेंशनल जो सालों से चल रही है, बहुत पुरानी है, जिसमें या पेन ज्यादा है, हम सोचते थे कॉम्प्लिकेशन ज्यादा है, पर रियलिटी में यही गोल्ड स्टैंडर्ड है। स्टेपल्ड वर्सेस कन्वेंशनल में जो रूटीन सर्जरी है, कन्वेंशनल एक्सीजनल सर्जरी है, जिसको लोग प्रीफर नहीं करते हैं, वो इन रियलिटी गोल्ड स्टैंडर्ड है और उसको प्रीफर करना चाहिए, ऐसा ये ऑथरों का मानना है। वो भी कॉकरान लाइब्रेरी में international, this is a review article और सिस्टमेटिक रिव्यू, कोई एक आदमी का रिव्यू नहीं है, ये बहुत आदमियों ने आज तक जितने एविडेंस पब्लिश हुए हैं इसमें से ये रिजल्ट पब्लिश किए, मतलब कि इसका स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा है। तो अब आपको सोचना है, आप क्या चाहते हैं कि भी आप कम पेन के लिए जो सिस्टम आपको क्योर नहीं करती, कंट्रोल करती है, वो पसंद करना है, या जो चीज क्योर करती है वो पसंद करना है। सामने दूसरा प्रॉब्लम ये है कि जो क्योर नहीं करती वो पद्धति का और भी दूसरे ऑपरेशन करना पड़ता है, और क्योर करने वाली पद्धति में सेकंड ऑपरेशन का चांस बहुत कम है। हमने आपके सामने ये एविडेंस रजू किए हैं जो पब्लिश हो चुके हैं, तो वो देख के आपको सोचना है कि आपके लिए गोल्ड स्टैंडर्ड सर्जरी को करना है और यह ये नई सर्जरी जो अनेक होप लेके आई है पर रियलिटी में इतने होप्स नहीं है, उसको पसंद करना है।